बच्चों ये क्वेश्चन कहता है कि y is equals to sine x plus l n x square plus e to the power two x, और आपको फाइंड आउट करना है dy by d x, ठीक है। तो सबसे पहले साइन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा कॉस एक्स प्लस, इसमें हम लोग चेन रूल लगा लेंगे, सबसे बाहर एल एन है तो सबसे पहले इसका डिफरेंशिएशन होगा, तो एल एन एक्स होता तो वन बाई एक्स लिख देते हैं, एल एन हाथी होता तो वन बाई हाथी लिख देते हैं, एल एन एक्स स्क्वायर है तो वन बाई एक्स स्क्वायर लिख लेंगे। उसके बाद बच्चों हम अंदर जाते हैं, अंदर जाएंगे, एक्स स्क्वायर मिला, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन होगा टू एक्स, ठीक है, प्लस है तो प्लस दे दीजिए। यहाँ भी चेन रूल लगेगा, सबसे बाहर में ई है तो सबसे पहले हम ई का डिफरेंशिएशन करेंगे, तो e to the power something का e to the power something ही रह जाता है। उसके बाद जब हम अंदर जाएंगे तो हमको टू एक्स मिला और टू एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा टू, क्योंकि टू पार्टिसिपेट नहीं करेगा और एक्स का डिफरेंशिएशन एक्स के रेस्पेक्ट में वन होता है, तो बस बगल में वन लिखने की जरूरत नहीं है। तो इसको अगर हम ढंग से देखें तो ये एक्स से ये एक्स कैंसिल हो जाएगा और ये बचेगा cos x plus two by x and plus, आप इस टू को सामने लेके चले जाएं तो two e to the power two x हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है बच्चों? तो मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर बी मैच कर रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन कहता है कि y is equals to e to the power x into cot x, ठीक, और आपको dy by D x निकालना है। तो हम मल्टीप्लिकेशन रूल लगाएंगे क्योंकि दो फंक्शंस मल्टीप्लिकेशन में है। तो पहले वाले को डिफरेंशिएट करेंगे, दूसरे वाले को छोड़ देंगे, प्लस का साइन देंगे, अब पहले वाले को छोड़ देंगे और दूसरे वाले को डिफरेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो बच्चों कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब इन दोनों में से e to the power x को आप कॉमन ले लीजिए तो ये बच जाएगा cot x minus cosec square x, ऐसा हो जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों? ये वाला ऑप्शन है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ये कहता है y is equals to x l n x, करना है आपको dy by d x. Multiplication rule लगेगा क्योंकि x और एल एन एक्स आपस में मल्टीप्लिकेशन में है। तो पहले वाले फंक्शन को डिफरेंशिएट करिए, x का डिफरेंशिएशन वन, दूसरे वाले को छोड़ दीजिए, प्लस का साइन दीजिए, अब पहले वाले को छोड़ दीजिए और दूसरे वाले को डिफरेंशिएट करिए, तो एल एन एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा वन बाई एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका l n x plus one, ठीक है। तो ये रहा आपका l n x plus one. कौन सा ऑप्शन है भाई? तो ये वाला ऑप्शन है one plus l n x, ठीक। ये कहता है कि y is equals to l n x divided by x, तो जाहिर सी बात है यहाँ डिवीजन रूल लगेगा। तो जब हम d y by d x करेंगे तो सबसे पहले हम ऊपर वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो बच्चों एल एन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है वन बाई एक्स, ठीक है। उसके बाद हम ये नीचे वाले को ऐसे ही मल्टीप्लाई करके छोड़ देते हैं, डिवीजन रूल में माइनस आता है बच्चों। उसके बाद अब हम ऊपर वाले को छोड़ देंगे, एल एन एक्स को छोड़ देंगे और नीचे वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो एक्स का डिफ्रेंशिएशन तो ऐसा वन हो जाएगा और डिवीजन का साइन देके नीचे वाले का स्क्वायर किया जाता है, ये आपको याद होगा, ठीक। अब यहाँ से एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, तो सबसे ऊपर में आपको देखिए क्या मिल रहा है, जब आप d y by d x निकाल रहे हैं तो सबसे ऊपर में आपको मिल रहा है, यहाँ मिलेगा one minus l n x, तो this will become one minus l n x और डिवाइडेड बाई एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक्स स्क्वायर। तो ऐसा कोई ऑप्शन है तो देख लें, one minus l n x divided by x square, तो ऑप्शन नंबर सी सही है इसका। ये कहता है कि डिफरेंशिएशन ऑफ इतना विथ रेस्पेक्ट टू एक्स कितना होगा ना बच्चों, यानी कि आपको differentiation of sine x square plus three divided by ऐसे डी एक्स निकालना है। अरे differentiation of this with respect to x निकालना है, तो ठीक है, इसमें हम लोग चेन रूल लगाएंगे। सबसे बाहर साइन है तो सबसे पहले साइन का डिफरेंशिएशन होगा, साइन का डिफरेंशिएशन कॉस, और यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस थ्री है तो हम उसको छाप देंगे। साइन एक्स होता है तो कॉस एक्स लिखते हैं, साइन हाथी होता है कॉस हाथी लिखते हैं, साइन उतना है तो कॉस इतना लिख देंगे। अब हम लोग अंदर जाएंगे, अंदर जाएंगे तो ये पूरा मिला, इनको एक साथ डाला गया होगा, तो इनका डिफरेंशिएशन कितना होगा, तो बच्चों एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स होगा और थ्री का डिफरेंशिएशन जीरो होगा, तो प्लस करके जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहां से आपको मिलेगा two x cos x square plus three. चलिए देख लेते हैं, two x cos x square plus three, B number option इसका सही है। ये कहता है y is equal to x square sine x, तो ये तो क्लास में किया हुआ क्वेश्चन है बच्चों। D y by d x जब हमको करना होगा तो मल्टीप्लीकेशन रूल लगाएंगे, क्योंकि ये और ये आपस में मल्टीप्लीकेशन में है। तो पहले वाले फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे, दूसरे वाले को हम ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर प्लस का साइन देंगे और पहले वाले को ऐसे ही छोड़ देंगे और दूसरे वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका कॉस एक्स। अब हम चाहें तो यहाँ पे भी एक एक्स है और यहाँ पे भी एक एक्स है, तो एक एक्स को कॉमन ले लेंगे तो इसमें बचेगा टू साइन एक्स और प्लस इसमें से एक एक्स बाहर निकला है लेकिन एक एक्स तो बचा हुआ है, तो एक्स कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कोई ओ, तो बच्चों कॉमन लेके तो नहीं, लेकिन डायरेक्ट यही चीज देखिए लिखा हुआ है, डायरेक्ट यही चीज ऑप्शन नंबर ए में देखिए लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर कॉस एक्स देखिए यहाँ लिखा हुआ है और टू एक्स साइन एक्स देखिए यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, ए मैच कर रहा है इसे, ठीक। आ, ये कह रहा है y is equal to, I think कि बच्चों ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये डीपीपी नंबर फोर में आप जाके देख लीजिएगा, डीपीएस नंबर फोर में। अब उसका कौन सा क्वेश्चन है आइए हम देख ही लेते हैं।
हाँ ये वाला है डी डीपीएस नंबर फोर का फिफ्टींथ जो क्वेश्चन है वो मैच कर रहा है एग्जैक्टली इससे, तो गलती से रिपीट हो गया है। आगे बढ़ते हैं। आपको दिया हुआ है कि suppose that the radius r and surface area S is equals to four pi r square of a sphere, है ना बच्चों। तो स्फेयर का मतलब होता है गोला, जो बॉल होता है, है ना, वो स्फेरिकल होता है, वो एक स्फेयर होता है। तो उसका ये जो सरफेस एरिया होता है जिसको इसने एस से डिनोट किया है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, अगर इसका रेडियस कितना हो, आर हो तो। फिर कहता है are differentiable function of t, कहने का मतलब है कि हम इनको चाहें तो टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। Write an equation that relates ds by D T to d r by D T. हमको एक रिलेशन निकालना है ds by D T और d r by D T में। तो इतना तो हमको समझ में आ रहा है बच्चों कि हमको इसको टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना होगा, तभी तो हमको ds by D T मिलेगा। तो हम लिखेंगे differentiate both sides with respect to t. तो s का डिफरेंशिएशन t के रेस्पेक्ट में हो जाएगा ds by D T, है ना बच्चों। और फोर पाई पार्टिसिपेट नहीं करेगा, और जब आप आर स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करिएगा तो आप चेन रूल लगा लीजिएगा। सबसे बाहर में क्या है, स्क्वायर है, तो स्क्वायर नीचे आएगा, मतलब पावर नीचे आएगा, और बच्चों पावर में से वन माइनस होगा तो टू माइनस वन तो वन ही रह जाएगा। और वैसे भी ये तो रटाया हुआ है कि आर स्क्वायर हो तो टू are ही होगा, लेकिन जब हम अंदर जाएँगे तो हमको आर मिला, और आर का डिफरेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में वन नहीं होता है, आर का डिफरेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में d r by d t होता है। क्लियर है? तो ये चीज हम लोगों ने सब क्लास में देखा हुआ है, इस टाइप का डिफरेंशिएशन। तो I think कि अगर आपने क्लासेस ठीक से की हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगा। ये बताइए कितना हो जाएगा, eight pi r d r by d t. तो इस तरीके से हम लोगों ने D S by D T और d r by D T के बीच का रिलेशन निकाल लिया। उसके लिए हमको इसको टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना पड़ा। ठीक है बच्चों, चलिए कहता है particles position as a function of time is given as x is equals to minus t square plus four t plus four. ठीक है, find the maximum value of position of particle. अच्छा, हमको पोजीशन दिया हुआ है टाइम के टर्म में, ठीक, यानी हम चाहें तो पता कर सकते हैं कि t is equal to zero पे पोजीशन कितना होगा, t is equal to one पे पोजीशन कितना होगा। चलिए पता करते हैं, t is equal to zero पे सबसे पहले पता करते हैं। ठीक है बच्चों, तो बताइए, मतलब पोजीशन एट T is equals to zero, ठीक है, ये इंटू मत समझ लीजिएगा। हाँ, तो बच्चों यहाँ पे हम जीरो डालेंगे तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो ऐसा फोर आ जाएगा। और चूंकि पोजीशन है तो हम लोग इसको मीटर में कह सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि अगर हम एक्स एक्सिस ड्रॉ करें ना बच्चों, तो मान लीजिए यहाँ पर कहीं x is equal to zero है तो कहीं होगा यहाँ x is equal to four, तो t is equal to zero पे जो पार्टिकल है वो यहाँ है, इसका ये मतलब हुआ, ठीक है। अगर हम चाहें तो x is equal to one second पे देखें तो आप यहाँ वन डालिए तो ये हो जाएगा माइनस वन का square plus four into one and plus four, तो मिला जुला के ये आ रहा है फोर प्लस फोर कितना बच्चों, एट है ना, और माइनस वन हो जाएगा आपका सेवन मीटर। इसका मतलब हुआ कि x is equal to seven metre होगा t is equal to one second पे। तो आप एक चीज नोटिस कर रहे हैं कि अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग पोजीशन है, पोजीशन बढ़ रहा है, हो सकता है ये पोजीशन फिर घटने भी लगे। तो यही बताना है कि मैक्सिमम पोजीशन इसका कितना होगा, ठीक है बच्चों। <clears throat> तो एक्चुअली ये तो मैंने ऐसे ही एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। आपको ये बात पता होना चाहिए, <clears throat> maximum minima वाले कॉन्सेप्ट में हमने पढ़ा है कि किसी भी फंक्शन को मैक्सिमाइज करना हो चाहे मिनिमाइज करना हो, उसको डिफरेंशिएट करके जीरो से इक्वेट कराया जाता है। अगर हमको x की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए चाहे मिनिमम वैल्यू चाहिए तो हम dx by, और इस साइड में t है ना, dt को जीरो कर देंगे, है ना बच्चों। मैक्सिमम मिनिमम हमने पढ़ा था, मान लीजिए यहाँ पे फंक्शन मैक्सिमम है, यहाँ पे फंक्शन मिनिमम है, तो यहाँ पे और यहाँ पे स्लोप जीरो, और स्लोप का मतलब होता है, अगर मान लीजिए ये y और x graph है तो स्लोप का मतलब होता है बच्चों dy by D x, तो dy by D x जो होगा वो जीरो होगा। लेकिन यहाँ पर x और y नहीं है, x और t है, तो इसीलिए हम लोग dx by dt को जीरो करेंगे। dx by dt का मतलब स्लोप हो जाएगा बच्चों। तो मिला जुला के मेन कॉन्सेप्ट यही है ना कि किसी भी चीज़ को मैक्सिमाइज करना हो चाहे मिनिमाइज करना हो, उसको आप डिफ्रेंशिएट करके जीरो से इक्वेट करा दीजिए। तो आइए हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो माइनस तो रहेगा ही, टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में टू टी होगा, प्लस फोर पार्टिसिपेट नहीं करेगा, और टी का डिफ्रेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में वन, वन लिखने की जरूरत नहीं है, फोर एक कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो होता है, तो प्लस करके जीरो भी लिखने की जरूरत नहीं है, और बराबर करके हो जाएगा zero. D x by D T को जीरो ही करना था ना, हो गया, ये, ये रहा आपका d x by d t, इसको हमने जीरो कर दिया। अब इस माइनस टू टी को आप इधर लेके चले जाइए, चाहे चलिए फोर को इधर लेके आ जाइए, तो minus two t is equal to हो जाएगा माइनस फोर, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, टू से ये फोर कैंसिल होगा और आ जाएगा आपका दो सेकंड। इसका मतलब हुआ ना बच्चों कि पोजीशन जो होगा वो दो सेकंड पे मैक्सिमम होगा।
आप समझ रहे हैं? मतलब हमको यहाँ ये लिखना चाहिए, ठीक है, ये तो बस ऐसे ही मैंने एग्जाम्पल दिया था, ऐसी कोई जरूरत है नहीं। हमको ये लिखना चाहिए था यहाँ पर कि for, for x to be maximum, अगर आप चाहते हैं कि x maximum हो जाए तो उसके लिए dx by dt should be equal to zero. तो dx by dt कब जीरो होगा? जब t 2 सेकेंड होगा। इसका मतलब हुआ पोजीशन कब मैक्सिमम होगा, जब t की जगह हम 2 सेकेंड रख देंगे। तो अगर हमको चाहिए मैक्सिमम पोजीशन तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे बच्चों, अगर हमको मैक्सिमम पोजीशन चाहिए तो हम लोग जहां t है उसकी जगह पे 2 सेकंड डाल देंगे, ठीक है। तो आइए माइनस टू का square plus four into two and plus four. अब ये माइनस टू का स्क्वायर जो होगा बच्चों वो तो 4 हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका 8, और ये हो गया आपका 4। तो बच्चों ये तो 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा, 8 मीटर मैक्सिमम पोजीशन होगा ये, मतलब ये 8 मीटर तक जाएगा और उसके बाद फिर वापस लौट आएगा। आप समझ रहे हैं? हम्म, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। मेन कॉन्सेप्ट यही था कि किसी चीज को मैक्सिमाइज करना है या मिनिमाइज करना है, उसको डिफरेंशिएट करके जीरो से इक्वेट करा दीजिएगा। ये कॉन्सेप्ट हम फिजिक्स में बहुत यूज करने वाले हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है <clears throat> D, uh, d y by d x आपको निकालना है, कब? जब x plus y का square is equal to 4 है तब, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के दो तरीके, एक लंबा चौड़ा तरीका और एक आसान सा तरीका। तो चलिए सबसे पहले हम लंबा चौड़ा तरीका करते हैं। हम लिखते हैं differentiate both sides with respect to x. अब बच्चों इस पूरे को हम x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, फिर इसको भी x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। तो इसको x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने के लिए हम चेन रूल लगाएंगे। सबसे बाहर क्या है? 2 है, तो 2 आएगा इधर नीचे और ये हो जाएगा x प्लस वाई, और पावर में से 1 माइनस होगा तो उतना ही रह जाएगा। मतलब बच्चों अगर ये x स्क्वायर होता है तो टू एक्स लिखते हैं, हाथी स्क्वायर है तो 2 हाथी लिख देंगे। उसके बाद हम अंदर जाएंगे तो अंदर जाएंगे तो हमको ये पूरा मिला। अब इन पूरे का डिफरेंशिएशन कितना होगा, तो x का डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में 1 प्लस y का डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में d y by d x, है ना बच्चों। अब हो गया, इसका डिफरेंशिएशन तो हो गया इक्वल टू, जब आप इसका डिफरेंशिएशन करिएगा, ठीक है, तो 4 का डिफरेंशिएशन 0 होगा, 4 कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएशन किसी के रेस्पेक्ट में 0 होगा। अब इन लोगों को आप उधर लेके चले जाइए, कहानी खत्म करिए, तो मिलेगा आपको 1 plus d y by d x is equal to कितना, 0, और d y by d x यहां से आपको मिल जाएगा माइनस वन, है ना बच्चों।
ये वन उधर जाके माइनस वन बनेगा, तो d y by d x is equal to कितना हो जाएगा, माइनस वन। एक आसान तरीका देख लेते हैं। आसान तरीका ये है कि लिखा हुआ है x plus Y का square is equal to four, आप स्क्वायर को उधर लेके चले जाइए, तो आप जानते हैं कि इधर में बच जाएगा x plus Y और स्क्वायर इधर जाकर रूट बनता है ना, और आप जानते हैं कि जब रूट बनता है तो सामने में प्लस माइनस आता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका x plus Y बराबर कितना बताइए, प्लस माइनस टू, ठीक। अब आप इस x को इधर लेके चले आइए तो y is equal to हो जाएगा minus x plus minus two. अब कर लीजिए आप d y by d x, तो बच्चों माइनस तो रहेगा, x का डिफ्रेंसिएशन x के रेस्पेक्ट में वन होता है और ये तो कांस्टेंट है, इसका डिफ्रेंसिएशन जीरो, तो देख लीजिए d y by d x minus one आ गया। क्लियर है? <clears throat> चलिए, ये कह रहा है x square y plus y square x is equal to six, आपको निकालना है d y by d x. तो एक बार फिर से आप लिखिए differentiate both sides with respect to x, क्योंकि बच्चों x के रेस्पेक्ट में चाहिए। तो सबसे पहले हम इनको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो इनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम चेन रूल लगाएंगे। <clears throat> तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स होता है, है ना बच्चों? हाँ, y को हम ऐसे ही छोड़ देंगे। आ, इनको डिफ्रेंशिएट करने के लिए मल्टीप्लिकेशन रूल लगाएंगे ना, तो पहले वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, दूसरे वाले को छोड़ देंगे, प्लस का साइन देंगे। अब पहले वाले को छोड़ देंगे और दूसरे वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे, यानी d y by d x. तो ये हो गया इसका डिफ्रेंशिएशन। अब आइए प्लस का साइन देके इसका डिफ्रेंशिएशन किया जाए। तो बच्चों वाई स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन एक्स के रेस्पेक्ट में करना है तो हम चेन रूल लगाएंगे। सबसे बाहर पावर है तो नीचे आएगा, पावर में से वन माइनस होगा, यानी स्क्वायर का जब हमने डिफ्रेंशिएशन किया तो टू आई मिला। उसके बाद जब हम अंदर जाएंगे तो हमको y मिला और y का डिफ्रेंशिएशन होता है d y by d x. एक मिनट बच्चों, जब हमने इसका डिफ्रेंशिएशन किया था ना तो सिर्फ टू एक्स लिख के क्यों छोड़ दिया था, क्योंकि जब हम अंदर जाते तो x मिलता और x का डिफ्रेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में वन होता, वन लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहां पर जब आप अंदर जाइएगा तो आपको y मिल रहा है और y का डिफ्रेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में dy by D x होता है, तो y square का डिफ्रेंशिएशन ये हो गया, है ना बच्चों। उसके बाद दूसरे वाले को छोड़ दीजिए, पहले वाले को डिफरेंशिएट करिए, दूसरे वाले को छोड़ दीजिए, प्लस का साइन दीजिए और पहले वाले को छोड़ दीजिए और दूसरे वाले को डिफरेंशिएट करिए। तो x का डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में वन, वन लिखने की जरूरत नहीं है, रहने दिया जाए, is equal to बच्चों सिक्स एक कांस्टेंट है और उसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो। क्लियर है? अब इसमें से देख लीजिए, इस टर्म में और इस टर्म में d y by d x है तो आप कॉमन ले लीजिए d y by d x. बताइए इसमें क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर, और इसमें क्या बचेगा, टू एक्स वाई, तो प्लस टू एक्स वाई, ठीक। चलिए यहाँ क्या बच रहा है, अच्छा तो यहाँ मिल रहा है हमको प्लस टू एक्स वाई और यहाँ मिल रहा है हमको प्लस वाई का स्क्वायर बराबर जीरो। चलिए इन लोगों को उधर लेके जाइए क्योंकि निकालना तो आपको d y by d x है, तो d y by d x, ये दोनों लोग उधर जाके नेगेटिव हो जाएंगे ना, तो हम एक ही साथ ऐसे लिख देते हैं minus y square plus two x y. Clear है बच्चों? और इस चीज को हम नीचे लेके आएंगे। अच्छा एक काम करते हैं, अभी एक स्टेप जो मैंने उड़ा दिया, चलो उसको मैं लिख ही देता हूँ, d y by d x, ठीक है, बगल में ये जो लिखा उसको आप फिलहाल के लिए छाप दीजिए, x square plus two x y. हाँ इसको उधर लेके जाइए तो ये भी नेगेटिव ये भी नेगेटिव, तो क्यों ना माइनस साइन को कॉमन लेके हम इसको लिख दें y square plus two x y. अब देखिए हमको क्या निकालना है, d y by d x निकालना है ना, तो d y by d x is equal to हो जाएगा minus y square plus two x y और divided by x square plus two x y, ऐसा करके आपका d y by d x आ जाएगा। क्लियर है? चलिए ये कह रहा है y is equal to इतना, आपको d y by d x निकालना है। तो बच्चों इसमें तो नॉर्मल चेन रूल लगेगा, सबसे बाहर पावर है तो इसको डिफ्रेंशिएट करिए, पावर नीचे आता है और उसके बाद जो है उसको तो आपको छापना ही पड़ेगा, पावर में से वन माइनस होता है तो ये हो जाएगा माइनस एट। लेकिन बच्चों हम अंदर भी तो जाएंगे, अंदर जाएंगे तो हमको ये मिला और इसको भी डिफ्रेंशिएट करेंगे क्योंकि चेन रूल लग रहा है, तो वन का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा जीरो माइनस और वन बाई सेवन पार्टिसिपेट नहीं करेगा, और x का डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में वन होता है और वन लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए ये माइनस साइन से ये माइनस साइन कैंसिल हो गया, ये सेवन से ये सेवन कैंसिल हो गया, मिला जुला के आपको मिलेगा one minus x by seven to the power minus eight, ठीक है। ये कह रहा है कि y is equal to under root sine under root x. अब लीजिए तो हम चेन रूल लगाएंगे। बताओ बच्चों सबसे बाहर क्या है, तो सबसे बाहर है रूट, और आप जानते हैं कि रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one by two root x. ये मैंने याद करवाया है, ये मैंने बोला था कि आप इसको रट लीजिए। रूट एक्स का differentiation one by two root x, तो रूट इतने का समझ लीजिए ये हाथी है, तो रूट हाथी का डिफरेंशिएशन होगा वन बाई टू रूट हाथी, हाथी का मतलब हुआ साइन रूट एक्स। उसके बाद हम अंदर जाएंगे बच्चों तो साइन ना मिलेगा, साइन के अंदर में ये है, ठीक है, तो साइन मिला, तो साइन का अभी भूल जाओ कि ये रूट था, रूट का कहानी खत्म है। अब साइन मिला तो साइन का डिफरेंशिएशन कॉस होता है, रूट एक्स है तो आप रूट एक्स लिख दीजिए।
साइन एक्स होता तो कॉस एक्स लिखते, साइन हाथी होता कॉस हाथी लिखते, साइन रूट एक्स है कॉस रूट एक्स लिखेंगे। फिर अंदर जाओगे तो एक बार फिर से रूट मिलेगा, नहीं है ना बच्चों। तो रूट एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा one by two root x, और अब अगर अंदर जाओगे तो एक्स मिला, और एक्स का डिफरेंशिएशन तो वन होता है, वन लिखने की जरूरत नहीं है। अब चलिए इसको देख लेते हैं हम इसको कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले ऊपर में तो आपका कॉस रूट एक्स है तो आप उसको तो छाप दीजिए। ये बच्चों टू और टू मिलके ऐसा फोर हो जाएगा ना, और रूट के अंदर में ये है, रूट के अंदर में ये भी है, तो हम चाहें तो एक ही रूट के अंदर में दोनों को ला सकते हैं। जैसे आप जानते हैं ना कि root a into root b जो होता है अंडर रूट ऐसे ए बी हो जाएगा। तो मान लीजिए ये रूट हाथी है और ये रूट घोड़ा है, तो अंडर रूट घोड़ा इंटू हाथी आप ऐसे लिख लीजिए। क्लियर है? चलिए ठीक है, तो इतना आंसर आपका आ जाएगा। ये कह रहा है कि find slope of the curve y is equals to six x square plus three x plus two. कब चाहिए बच्चों? तो at x is equals to zero पे चाहिए। हम जानते हैं कि स्लोप का मतलब होता है dy by D x. अगर कोई इक्वेशन दिया रहे, किसी कर्व का इक्वेशन दिया रहे और आपको उस कर्व पे कोई स्लोप पता करना है उसके किसी पॉइंट पे, तो आपको पता है, ये हमने डिराइव भी किया है क्लासेस में, ऐसे क्वेश्चंस भी किए हैं हमने, कि उसके लिए हमको करना होता है d y by d x. Differentiation का मतलब स्लोप होता है। तो ठीक है, आप d y by d x कर लीजिए। तो बताइए टू नीचे आएगा तो ये हो जाएगा twelve x plus three participate नहीं करेगा थ्री, और एक्स का डिफरेंशिएशन एक्स के रेस्पेक्ट में वन होगा, टू का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा। इसका मतलब हुआ कि आपका जो स्लोप आ रहा है वो ट्वेल्व एक्स प्लस थ्री आ रहा है। आपको स्लोप कब चाहिए? X is equal to zero पे चाहिए बच्चों। तो अगर आपको slope at x is equal to zero, ये एम इंटू जीरो मत समझना, slope at x is equal to zero, तो twelve into zero plus three का मतलब आंसर आपका आ जाएगा थ्री। क्लियर? ये कह रहा है कि find the angle between positive x axis. अच्छा, तो positive x axis and the tangent to the curve y is equal to x square at x is equal to four. ओहो, तो बच्चों एक कर्व दिया हुआ है y is equal to x square और आपसे पूछ रहा है कि ये जो कर्व होगा, तो बच्चों सबसे पहले तो हम लोगों ने क्वाड्रेटिक का ग्राफ बनाना सीखा है, इतना तो हम कंफर्म है कि अपवर्ड पैराबोला होगा। और ऐसा एक ग्राफ हम लोगों ने देखा है, आपको पता नहीं याद है कि नहीं है, नहीं भी याद है तो कोई बात नहीं, आप मान लीजिए कि इसका ग्राफ ऐसा बनता है, एकदम ओरिजिन से होकर गुजरता है अपवर्ड पैराबोला। तो यहीं पे ना कहीं बच्चों x is equal to four होगा, तो यहाँ पे कर्व ऐसा है। अब आपको बताना है कि इस पॉइंट पे जो टेंजेंट ड्रॉ करोगे वो टेंजेंट जो है एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बनाएगा। तो एक काम करिए ना, सबसे पहले आप इस टेंजेंट का स्लोप निकाल लीजिए, और आप जानते हैं कि स्लोप ऑफ द टेंजेंट होता है d y by d x, ठीक है बच्चों। तो चलिए बताइए d y by d x करिए, तो d y by d x तो टू एक्स ना आ गया, यानी स्लोप ऑफ द टेंजेंट हो गया टू एक्स, ठीक है। तो आप बताइए कि आपको कब चाहिए, x is equal to four पे ना स्लोप चाहिए, तो slope at x is equals to four जो होगा वो हो जाएगा टू इंटू फोर का मतलब एट। और हम जानते हैं कि स्लोप का मतलब होता है, किसी भी लाइन के स्लोप का मतलब होता है टेन थीटा। स्लोप को पहली बार हमने ऐसे ही डिफाइन किया था ना, तो ये जो स्लोप आपको मिला एट, स्लोप जो आपको एट मिला उस स्लोप की जगह पे आप रख सकते हैं टेन थीटा बराबर एट। अब आपको तो थीटा चाहिए तो हम टेन को उधर लेके जाते हैं, और आपको पता है कि जब टेन उधर जाता है तो टेन इनवर्स बन जाता है, तो थीटा हो जाएगा आपका टेन इनवर्स एट। क्लियर है? चलिए बच्चों ये आ, बहुत सारी बातें कह रहा है। सबसे पहले तो कह रहा है कि f x is equals to है two x square plus three. एक मिनट बच्चों, जगह नहीं है हमको, इतने में ही कर लेना पड़ेगा, ठीक है। हमसे पहले तो कहता है एफ ऑफ एफ एक्स निकालिए, दूसरा कहता है f dash f dash x निकालिए। चलिए दूसरे पार्ट को हम लोग पहले सॉल्व कर लेते हैं। एफ डैश एक्स का मतलब हुआ कि आप इस फंक्शन को डिफरेंशिएट करिए, तो बच्चों इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा फोर एक्स, टू पार्टिसिपेट नहीं करेगा, पावर नीचे आएगा, पावर में से वन माइनस होगा तो फोर एक्स होगा, और थ्री का डिफरेंशिएशन जीरो, क्योंकि थ्री तो कांस्टेंट है। तो चलिए उसके बाद f dash f x, f f dash x और वो सारी बातें आपको निकालनी है। अब हम पहला वाला सॉल्व करते हैं, हमको क्या निकालना है, f of f of x निकालना है। तो सबसे पहले ये जो अंदर है हम उसकी वैल्यू पुट कर देते हैं। तो बच्चों सबसे अंदर में क्या है, तो two x square plus three है, सॉरी सबसे अंदर में एफ एक्स है और एफ एक्स की वैल्यू है two x square plus three, तो आप इस एफ एक्स की जगह पे डाल दीजिए two x square plus three, तो ये बन गया f of two x square plus three. इसकी वैल्यू आपको चाहिए। तो बच्चों हम जानते हैं कि जैसे एफ ऑफ हाथी निकालना होगा तो इस एक्स की जगह पे हम हाथी रख देंगे ना, तो समझ लीजिए कि यही हाथी है, यानी इस एक्स की जगह पे आप ये पूरी वैल्यू पुट करिएगा, तो देखिए आपको क्या मिलेगा, टू एक्स की जगह पे ये पुट कर दीजिए, two x square plus three हो गया ना बच्चों, और प्लस में थ्री दिया हुआ है, मतलब कि हमको यही चीज लिखना होगा, बस x की जगह पे two x square plus three है ना, तो इस x की जगह पे आप two x square plus three रख दीजिए। अब इसके बाद आप इसको सॉल्व कर लीजिए, बताइए ये टू है, a प्लस बी के होल स्क्वायर में तोड़िए इसको तो ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा four x to the power four plus b square का मतलब nine plus two a b, तो बच्चों फोर इंटू थ्री ट्वेल्व और एक्स स्क्वायर हो जाएगा और प्लस थ्री आ जाएगा। अब इस टू को अंदर भेजिएगा तो ये हो जाएगा eight x to the power four plus eighteen plus twenty four x square plus कितना थ्री। ठीक है बच्चों, तो हो गया लगभग आंसर तो आपका आ ही गया है ना। तो ये हो जाएगा eight x to the power four plus twenty four x square plus eighteen और थ्री जो होगा वो आपका ट्वेंटी वन हो जाएगा। ठीक है, चलिए थर्ड पार्ट हम लोग देखते हैं। तो थर्ड पार्ट में बोल रहा है एफ डैश एफ एक्स निकालिए। तो बच्चों सबसे अंदर में एफ एक्स है, एफ एक्स की वैल्यू पहले आप यहाँ पर पुट कर लीजिए, तो ये बन जाएगा f dash two x square plus three. अब देखिए हमको एफ डैश हाथी चाहिए, तो एफ डैश एक्स है फोर एक्स, तो एफ डैश हाथी कितना होगा, फोर हाथी होगा, यानी इस एक्स की जगह पे हम ये चीज डाल देंगे, तो ये हो जाएगा आपका फोर और एक्स की जगह पे इसकी वैल्यू, ये वाली वैल्यू, तो two x square plus three, four अंदर गया तो एट एक्स स्क्वायर प्लस चार तिया बारह, ये हो जाएगा। चलिए चौथा पार्ट देखते हैं। कहता है f of f dash x, तो सबसे अंदर में एफ डैश एक्स है, एफ डैश एक्स की वैल्यू कितनी है, फोर एक्स है, तो आपको एक्चुअली निकालना है एफ ऑफ फोर एक्स। ठीक, अब देखिए एफ ऑफ समथिंग तो यहाँ से निकलेगा ना, तो x की जगह फोर एक्स है तो यहाँ भी x की जगह फोर एक्स होगा, तो पहले टू तो आपको लिखना होगा, x की जगह पे हमने लिख दिया फोर एक्स, फिर उसका स्क्वायर है तो वो कर दीजिए और प्लस थ्री, बताइए आंसर क्या आएगा, तो ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन एक्स स्क्वायर और sixteen into two thirty two हो जाएगा ना, तो thirty two x square plus three. ठीक, फिफ्थ नंबर ये कह रहा है f dash f dash x, ठीक है, तो f dash x four x है तो आप इसकी जगह फोर एक्स रख दीजिए, तो एफ डैश फोर एक्स रख दीजिए। अब एफ डैश समथिंग निकालना है तो फिर एक बार आपको इसी को देखना पड़ेगा, है ना बच्चों। तो x की जगह पे फोर एक्स रखना है, तो इस x की जगह पे भी फोर एक्स रहेगा, तो फोर तो पहले से रहेगा और x की जगह पे फोर एक्स, यानी हो जाएगा आपका सिक्सटीन एक्स। ठीक है, कह रहा है कि f of x is equals to two sine square x, then you have to find out f dash pi by two. ठीक, तो सबसे पहले तो बच्चों आप एफ डैश एक्स तो निकाल लीजिए, एफ डैश एक्स का मतलब हुआ इसको डिफ्रेंशिएट तो कर लीजिए। तो चलिए टू तो पार्टिसिपेट नहीं करेगा, साइन स्क्वायर एक्स का डिफ्रेंशिएशन जब आप करिएगा तो इसको थोड़ा ठीक से लिख लीजिए, ये साइन एक्स का होल स्क्वायर है ना, तो चेन रूल लगेगा, सबसे बाहर स्क्वायर है तो पावर का डिफ्रेंशिएशन सबसे पहले होगा, तो ये हो जाएगा टू साइन एक्स। फिर जब आप अंदर जाएंगे है ना, तो आपको मिलेगा साइन एक्स और साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होगा कॉस एक्स। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि ये आपको मिलने जा रहा है f dash x is equal to four sine x into cos x. अब हमको f dash pi by two निकालना है, यानी जहां जहां एक्स है उसकी जगह पाई बाई टू रखेंगे, तो four sine pi by two into cos pi by two. अब फोर तो फोर रहेगा, पाई बाई टू का मतलब नाइन्टी डिग्री होता है बच्चों, ये हम लोगों ने ट्रिगोनोमेट्री में पढ़ा है। पाई बाई टू का मतलब क्या होता है, नाइन्टी डिग्री। तो साइन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू तो वन हो जाएगी, लेकिन कॉस नाइन्टी डिग्री की वैल्यू जीरो हो जाएगा और मिला जुला के पूरा आंसर आपका जीरो हो जाएगा। तो इसका आंसर है जीरो। कहता है find the length B C in the given figure, है ना बच्चों। अब इस फिगर में या तो आपको ये देना चाहिए, चलिए अपने से हम कुछ टेन मीटर मान लेते हैं। टेन मीटर पे मैं इसको बना देता हूँ, पता नहीं कि ओरिजिनल और डीपीपी में क्या दिया हुआ है, अ, रहने दीजिए, टेन मीटर पर मैं बना देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा कि हमको करना क्या है, ठीक है। तो देखो बच्चों, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपको दिया हुआ है, ठीक है, और आपको निकालना है कि ये बीसी कितना होगा, ठीक है। तो, आ, हम लोगों ने एक साइन रूल पढ़ा है जिसमें हमने पढ़ा है कि किसी भी एंगल का हम साइन लेंगे तो डिवाइडेड बाय उसके सामने वाला साइड लिखा जाता है, ठीक है। तो मान लीजिए कि इस एंगल के सामने वाला दिया हुआ है और हमको ये वाला पूछ रहा है, तो कहीं ना कहीं हमको ये वाला पता होना चाहिए और ये वाला पता हम कर सकते हैं बच्चों। तीनों का जो सम होना चाहिए इस एंगल, इस एंगल और इस एंगल का वन एटी होना चाहिए ना। तो बताइए ये कितना हो जाएगा। तो कहने का मतलब है कि ये और ये मिलके थर्टी डिग्री है, सॉरी वन फिफ्टी डिग्री है, तो जाहिर सी बात है ये थर्टी डिग्री ही होगा ना, तब तो वन एटी हो पाएगा। तो चलिए हम लोग लिखते हैं सबसे पहले साइन थर्टी डिग्री। एक मिनट रुको बच्चों, ऐसे में तो ये तो क्वेश्चन बढ़िया नहीं रहा, इसलिए नहीं रहा क्योंकि ये थर्टी डिग्री, ये थर्टी डिग्री, तब तो बच्चों ये एक, अब क्या कहते हैं इक्विलेट, ये, आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज हो जाएगा, है ना। तो ये एंगल और ये एंगल अगर सेम है तो आमने सामने वाली साइड्स भी सेम होंगी, तो इसके सामने वाला दस मीटर, तो इसके सामने वाला भी दस मीटर ही होगा, है ना बच्चों। लेकिन, आ, तब एक काम करते हैं ना, तब इसको हम दस मीटर लेते हैं, एक काम करते हैं इसको हम दस मीटर ले लेते हैं, ठीक है। अब हम बनाने की कोशिश करते हैं, तो हम क्या लिखेंगे बताइए, sine one twenty degree, sine one twenty degree is divided by इसके सामने वाला कितना है बच्चों, टेन मीटर है, तो टेन मीटर ले लो, इज इक्वल्स टू, ठीक है, <clears throat> इसको हटा दो यहाँ से, ये थोड़े ना था, ये तो आपको निकालना है। उसके बाद लिखो साइन थर्टी डिग्री डिवाइडेड बाई कितना, तो बी सी बच्चों। अब आप जानते हैं कि साइन 120 डिग्री की वैल्यू होती है, आ, जैसे 120 है तो 180 में से इसको माइनस करेंगे ना, तो 180 में से माइनस करेंगे तो 60 आएगा, तो साइन 120 की वैल्यू वही होगी जो साइन 60 की होती है, और चूंकि साइन है तो ये पॉजिटिव भी रहेगा, तो साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, और नीचे में है आपका 10 मीटर, और ये हो गया साइन 30 डिग्री की वैल्यू वन बाई टू, और ये हो जाएगा बच्चों आपका बी सी। तो ये 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा। अब बी सी को इधर भेजिए, 10 मीटर को उधर भेजिए, रूट थ्री को नीचे भेजिए, तो B C is equal to हो जाएगा ten by root three metre, इतना हो जाएगा। ठीक है, तो इसके हिसाब से ये आंसर आएगा। ठीक, अदरवाइज ये एक इनकम्प्लीट क्वेश्चन था। चलिए ठीक है, तो नेक्स्ट डीपीएस के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।